Hi guys welcome back to my channel Khushbu beauty studio. आज मैं आपको बताने वाली हूँ फाउंडेशन हैक के बारे में। बहुत लोगों को ये डाउट रहता है कि फाउंडेशन कैसे लगाए। बहुत लोग का फाउंडेशन लगा के फाउंडेशन काला पड़ जाता है, टिकता नहीं है, क्रीज लाइन आ जाती है। बहुत लोगों को ऐसे लाइन लाइन्स दिखते हैं, स्मूथ लुक नहीं दिखता है। और बहुत लोगों का कंप्लेन है इसको long lasting कैसे बनाया जाए। तो ये सारे डाउट इस वीडियो में आपके क्लियर हो जाएँगे, तो उस इसलिए आपको पूरा वीडियो लास्ट तक देखना पड़ेगा। तो पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखना। अब स्टार्ट करते हैं वीडियो।
तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने ले लिया है रोज़ वाटर। टोनर लगाना बिल्कुल नहीं भूलना है। रोज़ वाटर टोनर कुछ भी आप यूज़ कर सकते हो। इससे हमारे पोर्स स्किन का पीएच बैलेंस अच्छा रहता है। अभी यहाँ पर मैं लगा लूँगी फेशियल सीरम ऑयल। आप कोई मॉइस्चराइज़र भी लगा सकते हैं अगर आप फेशियल सीरम ऑयल नहीं लगाना चाहते हो, बट इसको लगा के अगर हम फाउंडेशन लगाते हैं ना तो बहुत ही शाइनी लुक आता है और बहुत ही ग्लॉसी लुक आता है। तो मुझे तो बहुत पसंद है। अगर आपको ऐसा ग्लॉसी लुक नहीं पसंद हो तो आप इसको स्किप भी कर सकते हो, बट मॉइस्चराइज़र ज़रूर लगाइए, क्योंकि स्किन अगर मॉइस्चर अच्छा रहेगा तो हम अच्छे से स्प्रेड कर सकते हैं अपने फाउंडेशन को। ड्राई स्किन में अगर अच्छे से स्प्रेड नहीं होता है, इसके लिए आपको क्रीज लाइन आती है। तो अभी आपको पता चल गया होगा कि क्रीज लाइन क्यों आती है। इसके बाद सबसे मेन चीज़ है प्राइमर। प्राइमर लगाना तो बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है आपको, चाहे वो नॉर्मल स्किन वाले हो, ड्राई स्किन वाले हो या ऑयली स्किन वाले हो, प्राइमर आपको लगाना ही है। प्राइमर लगाने से हमारे स्किन को एक लेयर मिलता है और ये थोड़ा स्टिकी होता है, इससे हमारा फाउंडेशन भी long lasting होता है क्योंकि उसमें वो स्टिक हो जाता है अच्छे से और हमारे पोर्स के अंदर जो भी हम प्रोडक्ट यूज़ करते हैं वो ऑब्जर्व नहीं हो पाता है और हमारे स्किन को कोई प्रॉब्लम नहीं होता है इसकी वजह से। तो प्राइमर लगाना बिल्कुल मत भूलिए। अभी आपको पता चल गया होगा कि आपका फाउंडेशन long lasting कैसे रखना है। ये देखिए, प्राइमर को अच्छे से लगा लेना है। अगर आपके पास प्राइमर नहीं है तो आप एलोवेरा जेल भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पे हमने ले लिया फाउंडेशन। आप जो भी फाउंडेशन यूज़ करना चाहते हो आप वो यूज़ कीजिए। ये मैंने मैक का लिया है। फेस पर कभी भी डायरेक्ट अप्लाई मत कीजिए, पहले फुल फेस पे डॉट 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 करके लगा लीजिए। इससे क्या होता है कि आपके दोनों चिक्स में इक्वल लग जाएँगे, जब मतलब ऐसा पैची लुक नहीं आएगा कि हर जगह इक्वल फाउंडेशन लगेगा। तो कभी भी फाउंडेशन हो, मॉइस्चराइज़र हो, सनस्क्रीन हो, कुछ भी हो, हमेशा पहले डॉट डॉट करके अपने फुल फेस पे अप्लाई कर लीजिए, फिर उसको अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए। इससे स्प्रेडिंग में भी प्रॉब्लम होगा और ऐसा नहीं होगा कि आपका एक साइड ज़्यादा लग गया, एक साइड कम लग गया। अभी ब्लेंडिंग के लिए जो मैंने ब्लेंडर लिया है उसको कभी भी ड्राई यूज़ नहीं करना है, उसको ऐसे वेट करके अच्छे से स्क्वीज़ कर लेना है। कभी भी ड्राई ब्लेंडर इसलिए नहीं यूज़ करना चाहिए क्योंकि जो ड्राई ब्लेंडर होता है, पहली बात तो आपका फाउंडेशन उसमें ऑब्ज़र्व कर लेगा, आपकी स्किन में जो लगना होगा वो बहुत कम क्वांटिटी में लगेगा, वेट रहेगा तो उसमें अच्छे से ऑब्ज़र्व नहीं होगा, वो जो हमारा फाउंडेशन है वो हमारे स्किन में ही लगेगा। और सेकंड, इसको वेट करने की वजह से बहुत ही स्मूथ हो जाता है, बहुत ही सॉफ्ट हो जाता है, जिससे हम बहुत ईजिली ब्लेंड कर सकते हैं। तो बिल्कुल भी मत भूलिए कि कोई कभी भी आप ब्लेंडर ड्राई मत यूज़ कीजिए, हमेशा वेट करके उसको अच्छे से स्क्वीज़ कर लीजिए, फिर उससे ब्लेंड कीजिए। आप देख सकते हो कितने स्मूथली ये ब्लेंड हो जाता है। ये देखिए, बहुत सॉफ्ट हो जाता है, इसमें पानी पड़ते बहुत सॉफ्ट हो जाता है। तो अगर आप वेट करके यूज़ करते होंगे तो आपको पता है, जो लोग यूज़ नहीं करते ये उनके लिए। ठीक है, ये अच्छे से स्प्रेड हो गया है फाउंडेशन को। आप अपनी फिंगर से भी स्प्रेड कर सकते हो अगर आपके पास ब्यूटी ब्लेंडर नहीं है तो। ये देखिए कितने अच्छे से मेरा फाउंडेशन लग चुका है। यहाँ पे मेरे बिना कंसीलर के ही मेरे डार्क सर्कल हाइड हो चुके हैं। बहुत लोग क्या करते हैं, जस्ट फाउंडेशन लगा के ऐसे ही छोड़ देते हैं, लेकिन आपको ऐसे नहीं छोड़ना है। अच्छे से उसको ब्लेंड कर दिया है मैंने, टैप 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 करके भी अच्छे से ब्लेंड कर दिया है। वो बहुत अच्छे से सेट हो गया है, कहीं पर क्रीज लाइन नहीं दिख रहा है, कहीं पे ना पैची लुक नहीं दिख रहा है। आप देख सकते हो कितने अच्छे से स्प्रेड हुआ है। आप मेरी स्किन देख के आपको समझ में आ रहा होगा कि कहीं से भी पैची लुक नहीं दिख रहा है। और जो मैंने फेशियल ऑयल लगाया था उसकी वजह से ग्लॉसी लुक आ रहा है, नेचुरल ग्लॉसी लुक आता है। तो ये देख सकते हो, छोटी-छोटी गलतियाँ अभी आपको पता चल गई होगी। अभी फाउंडेशन लगा के ऐसे नहीं छोड़ना है, इसको सेट करने के लिए पाउडर ज़रूर लगाएं। आपके पास जो भी पाउडर है, टेलकम पाउडर रहेगा तो वो भी चलेगा अगर आपके पास कुछ नहीं है, लेकिन आपको लगाना ही है। आप यहाँ पे मैं लूज़ पाउडर लगा रही हूँ। यहाँ पर मैं जो मैंने ब्लेंडर वेट किया था उसी ब्लेंडर से ही लूज़ पाउडर अप्लाई कर रही हूँ। ये देखिए, अगर हम और अच्छा long lasting रखना चाहते हैं तो ये उनके लिए टिप है, क्योंकि जो हमने पहले बताया कि अगर हम वेट ब्लेंडर से यूज़ करेंगे तो प्रोडक्ट जहाँ हमको अपने स्किन पे चाहिए वहीं जाएगा, वरना आधे प्रोडक्ट हमारे ब्लेंडर के अंदर चले जाते हैं। मैंने हाफ फेस पे वेट से लगाया और हाफ फेस पे ड्राई से लगाऊंगी। आप दोनों में डिफरेंस लाइव देख सकते हो। दोनों भी तरीका सही है, आप दोनों भी लगा सकते हो, लेकिन अगर आपको थोड़ा ग्लॉसी लुक के साथ long lasting चाहिए तो थोड़ा वेट करके लगाइए, वरना आप ड्राई भी लगा सकते हो। अब ये देखिए इस साइड मेरा कितना शाइन कर रहा है, इस साइड थोड़ा ड्राई लुक दे रहा है। तो सिर्फ ड्राइनेस कम करने के लिए आ, हम वेट से लगाएंगे तो ज़्यादा बेटर है। जिसकी स्किन ऑयली है वो ड्राई से भी लगा सकता है। अब इसको सेट करने के लिए मेकअप फिक्सिंग स्प्रे करना बिल्कुल मत भूलिए। ये हो गया हमारा long lasting foundation hack. आप इस तरह से फाउंडेशन लगाओगे तो आपको कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मेकअप सेटिंग स्प्रे को भी ब्लेंडिंग से थोड़ा सा ब्लेंड कर देना है। ये देखिए हो गया है।
तो कैसा लगा आप लोग को ये फाउंडेशन हैक? I hope कि आपके सारे डाउट यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। फाउंडेशन long lasting क्यों नहीं होता है, क्रीज लाइन क्यों आती है, ये सारे मिस्टेक आपको अब तक पता चल गए होंगे। तो आगे से ये मिस्टेक नहीं कीजिए। और अगर ये हैक अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए ताकि उनको भी हेल्प मिल पाए आ, सही तरीके से फाउंडेशन कैसे लगाते हैं। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ और भी नया लेके, कुछ और भी इंटरेस्टिंग लेके। तब तक के लिए बाय बाय।